हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल vinnicreationspoint पर। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम कान्हा जी के लिए ये ड्रेस बनाएंगे। ये ड्रेस बना रही हूँ मैं ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए, ज़ीरो नंबर कान्हा जी के लिए बिल्कुल फिटिंग में हम ये ड्रेस बना रहे हैं। तो देखिए ये मैंने दो कलर से बनाई है, थोड़े से इसमें स्टोन हमने यूज़ करे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो, आपको मेरी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, ड्रेस अच्छी लगती है, तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलें और मुझे लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको ये ड्रेस कैसी लगी।
देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस हम इन दो कलर से बनाएंगे और क्रोशिया मैं ले रही हूँ two point five M M का। और ये मेरी ऊन है वुलन, ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। अगर हम ड्रेस बनाते हैं तो फ्रेंड्स ऊन का भी बहुत फ़र्क पड़ जाता है। अगर आपकी मोटी ऊन है तो आपको चेन कम लेनी होती है, पतली होती है तो चेन थोड़ी ज़्यादा लेनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स ये हमारा बहुत ही ज़्यादा ना मोटा है ना पतला है, हम इसी ऊन से अपनी ड्रेस आज की रेडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं, मैं ब्लू कलर लेती हूँ। सबसे पहले हमें एक लूप बना लेना है फ्रेंड्स। आप इस तरीके से लूप बना सकते हैं और अपना क्रोशिया हुक इसमें डालेंगे तो थोड़ा सा हम टाइट करेंगे, टाइट इतना जिससे कि हमारा क्रोशिया हुक अच्छे से मूव कर सके। देखिए अब हम इसमें चेन लेंगे फ्रेंड्स, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे बारह चेन ले लिए टोटल और बारह चेन में से सभी में से हमें ये हम फर्स्ट चेन छोड़ेंगे और ये जो सेकंड चेन है इसे भी छोड़ेंगे। जो हमारी थर्ड चेन होगी फ्रेंड्स उसमें हमें एक डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए चेन में डाला और ये हमने पहले दो चेन निकाली, उसके बाद हमने दो चेन निकाली। सेम चेन में हमें फिर से एक बार डबल क्रोशिया करना है। देखिए दो चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली। नेक्स्ट चेन में फिर से हमें दो डबल क्रोशिया लेना है। इसी तरीके से हम फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट करेंगे अपनी। सभी चेनों में से हमें दो दो बार डबल क्रोशिया लेना है। तो इसमें से चलिए मैं दो दो डबल क्रोशिया लेके कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया। सबसे पहले हमने यहाँ पे दो चेन स्किप करके एक डबल क्रोशिया लिया था, बाकी सभी चेन में हमने दो दो बार डबल क्रोशिया लिया।
और देखिए हमने जो लास्ट की चेन थी उसमें भी हमने एक बार डबल क्रोशिया लिया। तो इसका मतलब हमने यहाँ पे सबसे पहले एक डबल क्रोशिया लिया है और एक यहाँ पे, बाकी सभी में हमने दो दो बार डबल क्रोशिया ले लिया। अब देखिए हम नेक्स्ट रो में क्या करेंगे, हम यहाँ से एक चेन लेंगे और ये हमने एक चेन और ले ली और ये जो हमारी फर्स्ट चेन है जहाँ पे हमने ये दो चेन ले रखी है इसको हम स्किप करेंगे। नेक्स्ट में हम यहाँ पे ये देखिए हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। तो हमारा ये जो दो चेन ली थी एक ये हाफ डबल क्रोशिया गिनेंगे और एक ये नेक्स्ट, और जो थर्ड चेन आएगी फ्रेंड्स उसमें से हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया लेना है। देखिए एक बार हाफ डबल क्रोशिया ले लिया और ये दूसरा हाफ डबल क्रोशिया ले लिया। नेक्स्ट चेन में हमें फिर से एक बार हाफ डबल क्रोशिया लेंगे, सेकंड में फिर से एक हाफ डबल क्रोशिया ले लेंगे और जो थर्ड चेन आएगी फ्रेंड्स उसमें से हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया लेना है। ये देखिए एक बार लिया और सेम चेन में से हमने दो बार हाफ डबल क्रोशिया लिया। पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमने ये रो बना के अपनी पूरी कंप्लीट कर ली है। अब देखिए हम यहाँ से एक चेन लेंगे और ये दो चेन लेंगे। दो चेन लेने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमारी यहाँ पे एक चेन और ले लेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया करना है। ये वाली चेन स्किप करेंगे और ये जो नेक्स्ट चेन आ रही है हमारी इसमें, इसमें हम एक डबल क्रोशिया लेंगे। एक डबल क्रोशिया ये हो गया जो हमने अपनी चेन ली है। और ये देखिए थर्ड चेन में एक डबल क्रोशिया लेंगे और ये हमने फोर्थ चेन में एक डबल क्रोशिया लेंगे। तो टोटल हमने यहाँ पे फ्रंट में एक दो तीन चार, चार चेन ले लिए और एक दो तीन चार, चार ही चेन हम अपनी स्लीव्स के लिए छोड़ेंगे। पांचवी चेन में हम एक डबल क्रोशिया कर देंगे क्योंकि ये सबसे छोटे कान्हा जी की ड्रेस है, चोली है, तो फिर इसमें हमें ज़्यादा घेरे की ज़रूरत नहीं है, फिर बहुत ही बड़ी ड्रेस आ, चोली बन के आएगी। तो इसीलिए हमें यहाँ पे ज़्यादा बड़ी चोली की लंबा इसकी हमें चौड़ाई नहीं करनी है। देखिए तीन डबल क्रोशिया हो गया, अभी हमारा चार पाँच छः सात। देखिए हमने यहाँ पे कितने डबल क्रोशिया ले लिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ पे हम एक डबल क्रोशिया और लेंगे चार डबल क्रोशिया हमने फ्रंट के लिए लिए और चार बाजू में छोड़े और आठ हम पीछे ले लेंगे। जो हमारी चेन कम या ज़्यादा होती है हम उसे पीछे एडजस्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। अगर हमारी एक कम या ज़्यादा भी होगी तो हम बैक साइड में उसे एडजस्ट कर देंगे। अब हम यहाँ से अपने स्लीव्स के लिए, बाजू के लिए चेन छोड़ेंगे, एक दो तीन चार, और जो पांचवी चेन आएगी फ्रेंड्स हमारी उसमें हमें डबल क्रोशिया करना है। अब हमें नेक्स्ट चेन में फिर से डबल क्रोशिया करना है, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया करना है। टोटल हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए देखिए। और जो हमारा ये लास्ट वाला बचा है इसमें से भी हमें एक डबल क्रोशिया करना है। इसे हम स्किप नहीं करते हैं। देखिए हमारी ये चोली बनके इस तरीके से आ गई है। बहुत ही छोटी है ये, मैंने काफ़ी जूम कर रखा है इसलिए इस तरीके से हमें थोड़ी बड़ी दिखाई दे रही है ये। ये देखिए इस तरीके से हमारी ये चोली बन के आ जाएगी ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए। अब हम इसमें देखिए नेक्स्ट रो में हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, ये चोली सिर्फ ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के आएगी, एक नंबर के भी नहीं आएगी क्योंकि मैं बिल्कुल फिटिंग की बना रही हूँ। अब हम यहाँ पे ये दो चेन ली और दो चेन लेने के बाद फ्रेंड्स जितनी भी हमारी ये सभी चेन बच रही हैं सभी में से हमें हाफ हाफ डबल क्रोशिया कर देना। देखिए हमने ना घटाना है ना बढ़ाना है, ये रो हमें सीधी सीधी इसी तरीके से कंप्लीट करनी है फ्रेंड्स। सभी में से हाफ हाफ डबल क्रोशिया लेना है। तो चलिए मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया और हमारी चोली भी बहुत अच्छे से बन के आ गई है। ये देखिए अब हम यहाँ से अपना धागा कट करके निकाल देंगे फ्रेंड्स। इससे ज़्यादा बड़ी चोली बनाएंगे तो हमारे कान्हा जी के बड़ी हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स अब हम यहाँ से इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद अपनी ऊन को यहाँ से खींच के यहाँ पे अच्छे से नोट लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी ये चोली बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। मैं इसके एक्स्ट्रा धागे काट देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी ये चोली बनके ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए तैयार हो गई है। देखिए फ्रेंड्स अब हम अपनी ड्रेस का घेरा बनाएंगे। आप इसे यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जो हमारी फर्स्ट चेन है, फर्स्ट चेन में से अपना क्रोशिया हुक इस तरीके से डालेंगे और ये देखिए यहाँ से हम नॉट लगाते हुए ऐसे नॉट लगा लेंगे और इसको इस तरीके से निकाल लेंगे। एक चेन लेंगे, दो चेन लेंगे और हमारी जो नेक्स्ट चेन आ रही है फ्रेंड्स उसमें से हमें दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। सेम चेन में से फिर से हमें दो बार डबल क्रोशिया करना है और नेक्स्ट चेन में भी हम देखिए सभी चेनों में से यहाँ पे हमारा घेरा स्टार्ट करेंगे। ये देखिए ये हमने दो बार डबल क्रोशिया करा। पूरी रो फ्रेंड्स हम इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेती हूँ मैं। देखिए फ्रेंड्स हमने ये पूरी रो बना के अपनी कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट रो में देखिए फ्रेंड्स हमें दो चेन लेंगे और दो चेन लेने के बाद यहाँ से हम नेक्स्ट चेन है इसको छोड़ेंगे जिस पे हमने दो चेन ले रखी है। नेक्स्ट चेन पे हमें दो बार डबल क्रोशिया करना है। ये हमने दो बार डबल क्रोशिया किया। उसके बाद नेक्स्ट चेन में हमें एक बार डबल क्रोशिया करना है। फिर नेक्स्ट चेन में फिर से हमें दो दो बार डबल क्रोशिया करना है। एक बार किया, सेम चेन में फिर से हमने एक बार और किया। अब एक चेन में फिर से हमें डबल क्रोशिया लेना है। उसके अगली चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया लेना है। तो फ्रेंड्स ये पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। एक चेन में से एक बार डबल क्रोशिया लेंगे, दूसरी चेन में से दो बार डबल क्रोशिया। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो बना के कंप्लीट कर लिया और ऊन भी यहाँ से कट करके निकाल दिया वाइट कलर की। अब हम यहाँ से वाइट कलर का, वो ब्लू कलर का धागा लगाएंगे। जो फर्स्ट चेन है वहाँ से हम अपने धागे को डालेंगे, थोड़ा लंबा छोड़ देंगे पीछे, हम इसमें नॉट लगा देंगे बाद में। एक, दो और ये तीन, तीन चेन ले ली और ये हम ब्लू कलर का धागा थोड़ा सा टाइट करेंगे फ्रेंड्स। और इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे एक, दो, तीन, जो तीसरी चेन है हमारी, यहाँ हमने एक बार डबल क्रोशिया किया, दो बार डबल क्रोशिया किया, तीन बार डबल क्रोशिया किया और ये चार बार डबल क्रोशिया किया। चार बार डबल क्रोशिया करने के बाद देखिए फ्रेंड्स एक, दो और ये तीन, तीन बार डबल क्रोशिया, तीन चेन ली हमने और सेम चेन में हम फिर से यहाँ पे डबल क्रोशिया कर देंगे जैसे हमने यहाँ पर करा है। एक, दो, तीन, चार, ये देखिए दो, तीन और ये चार, चार बार डबल क्रोशिया कर हमने पहले और फिर तीन चेन ली और फिर चार बार डबल क्रोशिया लिया। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, फिर चौथी चेन में हमें फिर से इसी तरीके से एक बार डबल क्रोशिया किया, ये दो बार डबल क्रोशिया किया और ये तीन बार और ये चार बार, फिर तीन चेन ली हमने, सेम चेन में फिर से हमें एक बार डबल क्रोशिया, ये दो बार और ये तीन बार डबल क्रोशिया हो गया और ये चार बार। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये कुछ इस तरीके से डिज़ाइन बन के आ जाएगा।
ये देखिए इस तरीके से कुछ हमारा ये डिज़ाइन बन के आएगा। तो चलिए हम इसे इसी तरीके से पूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन, चौथी चेन में हमें ये देखिए पहले हम चार बार डबल क्रोशिया लेंगे, फिर तीन चेन लेंगे और फिर सेम चेन में फिर से हम चार बार डबल क्रोशिया लेंगे। ये हो गया तीन और ये चार, एक दो तीन। तीन चेन लेने के बाद सेम चेन में हमें डबल क्रोशिया लेना है, एक बार, दो बार, तीन बार और ये चार बार डबल क्रोशिया। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये कुछ इस तरीके से बन के आ जाएगा। तो चलिए मैं पूरा रो कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने पूरी रो बना के कंप्लीट कर लिया और जो हमारा ये जो लास्ट का जो हमारा चेन रह गया था उसमें मैंने सिर्फ एक सिंगल एक, एक डबल क्रोशिया कर दिया। ये लास्ट में जो चेन बची थी हमारी। अब हम यहाँ से अपनी ऊन कट करके निकाल देंगे। हमारी ड्रेस बिल्कुल बनके तैयार हो गई है फ्रेंड्स और ये धागे हम अंदर कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे फ्लावर कलर, एक वाइट कलर का फ्लावर लगा दीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। यहाँ पे एक फ्लावर लगा दीजिए या आप एक मोती लगा दीजिए, आप कुछ भी लगा सकते हैं। और अगर काफ़ी छोटी ड्रेस है तो हम इसमें फ्लावर बनाएंगे तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए हम इसमें एक वाइट कलर का मोती, बटन आप कुछ भी लगा सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर लगा लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने इस पर ये नग लगा दिए हैं और ये ड्रेस हमारी अब कितनी प्यारी लग रही है। मैं इसे कान्हा जी को अभी पहले कैप बना लेते हैं, फिर बना के दिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स हम कैप बनाने के लिए सबसे पहले एक लूप बना लेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह। चौदह चेन बनाने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे सभी चेनों में ये जो हमारी फर्स्ट चेन आ रही है इसमें भी हमें एक ये हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से हमें एक सिंगल क्रोशिया करना। देखिए दो चेन ली, दोनों चेन उतार दी। फिर हम नेक्स्ट चेन में डालेंगे, धागा लेंगे इधर से और ये दोनों चेन एक साथ उतार देंगे। सभी चेनों में हमें फ्रेंड्स एक एक बार सिंगल क्रोशिया करना है। तो चलिए इसे कर लेती हूँ मैं। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये पूरा रो सिंगल क्रोशिया करके कंप्लीट कर लिया है और ये देखिए हमारा इस तरीके से ये कैप आ जाएगी यहाँ पे। अब हम यहाँ से देखिए एक चेन ले लेंगे, एक चेन लेंगे और अपने वर्क को टर्न करेंगे। एक चेन और लेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट चेन में हमें देखिए, नेक्स्ट चेन में हमें एक डबल क्रोशा करना है। ये दो चेन उतारी पहले हमने, फिर दो चेन और नेक्स्ट चेन में फिर से हमें ये देखिए एक डबल क्रोशा किया। सभी चेनों में से हमें फ्रेंड्स एक एक बार डबल क्रोशा कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से करते हुए हम अपनी पूरी रो कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका ये सेकंड रो भी बना के कंप्लीट कर लिया। अब हम इसमें अपना वाइट कलर का ज़रा सा ऊन लगाएंगे इसकी आउटलाइन करने के लिए। हम इसे यहीं से एक दो दो चेन ली और ये दोनों धागों को हमने टाइट कर दिया और अपने वर्क को टर्न किया। नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशा कर देंगे फ्रेंड्स और ये सभी चेनों में हमें डबल डबल क्रोशा करना है। तो चलिए मैं इसे डबल क्रोशा करके कंप्लीट कर लेती हूँ सभी चेनों में। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये रो बन के कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ से अपनी ऊन को कट करके निकाल देंगे। छोटे कान्हा जी की है तो हमारे ज़्यादा हमें बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है। इसको हम यहाँ से कट करके निकालेंगे और ये वाला ब्लू वाला धागा हम थोड़ा सा लंबा करके काट लेंगे, जिससे कि हमारी यहाँ पे हम स्टिचिंग कर लेंगे। मैं इस धागे में चलिए सुई डाल लेती हूँ, सुई में सॉरी धागा डाल लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये सुई में अपने धागा डाल लिया है। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे जहाँ से आपको सीधा लगता हो। देखो कितनी अच्छे से फिनिशिंग आ रही है और पीछे थोड़ा सा डल सा लग रहा है। ये उल्टी साइड हो गई हमारी और ये सीधी साइड हो गई। इसको हम यहाँ से इस तरीके से पकड़ेंगे और ये यहाँ से चेन पकड़ेंगे अपनी ये वाली और ये वाली, धागे को साइड करेंगे और यहाँ से हम इसको स्टिच कर देंगे। दोनों साइड से हम चेन पकड़ेंगे और चेन पकड़ते हुए हम इसको स्टिचिंग कर देंगे फ्रेंड्स। ज़्यादा हमें स्टिच करने की भी ज़रूरत नहीं है, वैसे ये बहुत ही अच्छे से बन के आ जाएगा। और ये ऊपर से हम वैसे ही एक चेन छोड़ेंगे, एक चेन में से निकालेंगे, एक चेन छोड़ेंगे, एक चेन में से सुई निकालेंगे। इस तरीके से करते हुए जैसे हम हमेशा कैप बनाते हैं अपनी, उसी तरीके से हम कैप बना लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है, अगर आप इस तरीके से कैप बनाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सीधी सीधी पट्टी बनानी होती है बस, और सीधी सीधी पट्टी बना के इसको हम देखिए इस तरीके से खींच देते हैं। ऐसे खींच देंगे तो हमारी कैप बहुत अच्छे से बन के आ जाती है। और हल्का सा हम यहाँ पे एक दो बार यहाँ पे नॉट लगा देंगे जहाँ पे हमने ये स्टिचिंग की है। ये देखिए इस तरीके से।
ऐसे करेंगे और इधर से भी कर देंगे। अब हमारा ये धागा भी एक दिखाई दे रहा है, हम इससे इसको नॉट लगा देंगे ताकि हमारा ये यहाँ से निकले बिल्कुल भी ना। अच्छे से हम नॉट लगाएंगे और यहाँ से हम अपनी धागे को कट कर देंगे। अपनी कैप को सीधा करेंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से हमारी कैप बन गई है। और ये देखिए छोटे कान्हा जी की कैप इतनी बड़ी बनती है। यहाँ पे मैं एक यही नग लगा दूंगी जो हमने ड्रेस में लगाया है। इसमें लगाने के लिए हम अपना फेविकॉल यूज़ करते हैं और सबसे अच्छा हमारा यही फेविकॉल होता है। इससे अगर आप एक बार कुछ भी चिपका देंगे तो इस पर ड्रेस पे से चाहे कॉटन हो चाहे ऊन हो,
किसी भी ड्रेस पे से कुछ भी छूटेगा नहीं। और ये फेविकॉल सूखने के बाद फ्रेंड्स ट्रांसपेरेंट भी हो जाता है, इसलिए सबसे अच्छा यही होता है। आप इसे ही यूज़ करिए, मैं इसे ही रेकमेंड करती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी ड्रेस भी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है और हमारी कैप भी बन के तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम इसे कान्हा जी को पहना के दिखा देते हैं। देखिए हमारे 0 नंबर के कान्हा जी हैं और इनको ये कैप बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। आराम से हम इन्हें पहनाएंगे। और ये जो हमने इसमें स्टार्स लगाए हैं ये निकलेंगे नहीं। फेविकॉल जो हम यूज़ करते हैं, फैब्रिक ग्लू जो होता है, वो बिल्कुल भी निकलता नहीं है। आप एक बार उससे चिपक जाए बस, और उसके बाद वो बिल्कुल फिक्स हो जाता है, चाहे आप उसे कपड़े पे यूज़ करें और चाहे वुलन पे, बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे कान्हा जी की ड्रेस बहुत ही अच्छे से और फिटिंग में आ गई है। ये देखिए सबसे छोटे कान्हा जी हमारे ये। और ये देखिए इनको बहुत अच्छे से ये बिल्कुल फिट आ रही है ड्रेस। ये देखिए कितनी प्यारी इसमें लुक आ रहा है इनका। और हमारी कैप भी बनके तैयार हो गई है। हम इनको कैप भी पहना देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी कैप भी बिल्कुल कान्हा जी की बनके तैयार हो गई है और कितनी अच्छी शेप आ रही है इसमें। मैं आपको इसका लुक चेंज करके दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से हमारी कान्हा जी की ड्रेस आ गई है और मैं आपको बैक साइड से भी दिखा देती हूँ। और देखिए हमारी कैप पे भी ये स्टोन कितने प्यारे लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये ड्रेस कैसी लगी। मैं आपसे फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।